अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सभी लोगों को खुश व आबाद हंसता मुस्कुराता रखे। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के नाम से जो दोनों जहानों का परवरदिगार है। आज हम आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी लेके आए हैं। chana dal और patta gobhi से हमने रेसिपी बनाई है। इंशाअल्लाह ताला जब भी आप ये रेसिपी ट्राई करेंगे आप मटन के जायके को बिल्कुल भी मिस नहीं करेंगे। बिल्कुल एकदम टेस्टी रेसिपी बनने वाली है। तो आपने वीडियो को ध्यान से देखना है। बहुत ही ईजी और बहुत ही झटपट से हमने ये रेसिपी बनाई है। बिल्कुल घर में मौजूद मसालों के साथ हमने ये रेसिपी बनाई है, फिर भी बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लजीज रेसिपी। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनाया है। उससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक ज़रूर कर दिया करें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। तो यहाँ पे देखिए हमने chana dal ली हुई है एक कप और इसको हमने धुल के दो घंटे पहले भिगा के रख दिया था। और यहाँ पे बंद गोभी हमने ली हुई है, छोटे साइज़ की बंद गोभी थी और उसे आधा हमने कट करके लिया है, यानी जितनी chana dal भीगने के बाद है उतनी ही बंद गोभी है। तो चलिए और सामान पे नज़र डाल लेते हैं हमने क्या-क्या सामान लिया है। यहाँ पे देखिए हमने तीन मीडियम साइज़ की प्याज थी उसे कट करके ले लिया है और यहाँ पे दो बड़े साइज़ के टमाटर को कट करके लिया है और तीन ही हमने हरी मिर्च को इस तरीके से कट करके लिया है। अदरक लहसुन का पेस्ट हमने एक चम्मच लिया है। साबुत मसालों में सफ़ेद ज़ीरा एक चम्मच भर के और दालचीनी दो तेज़पत्ता, सफ़ेद इलायची चार और छः से सात हमने यहाँ पे लौंग ली हुई है। दो चम्मच भर के धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, ज़ीरा पाउडर आधा चम्मच और यहाँ पे एक चौथाई चाय का चम्मच हमने काली मिर्च का पाउडर लिया है। एक चम्मच गरम मसाले का पाउडर हम एंड में इस्तेमाल करेंगे। हल्दी नमक का इस्तेमाल हम प्याज के साथ करेंगे। सब धनिया बारीक कटी हुई हम एंड में इस्तेमाल करने वाले हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे देखिए तेल गरम करने के लिए हमने रख दिया है और तेल हमने थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में लिया है। तेल जैसे ही गर्म होता है इसमें हम अपने साबुत गरम मसाले ऐड कर देंगे और गरम मसाले के क्रैकल होते ही हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे। फ़ौरन से हमने प्याज ऐड कर देनी है, ज़्यादा टाइम नहीं लगाना वरना हमारे मसाले जल जाएंगे। प्याज को थोड़ा सा हम चला देते हैं और इसमें हम शामिल करेंगे नमक। एक चम्मच से थोड़ा ज़्यादा मैंने नमक शामिल कर दिया है। अपने टेस्ट के हिसाब से आप नमक शामिल कर लें। और इसमें आधा चम्मच मैंने हल्दी शामिल कर दी है। हल्दी शामिल करके हम प्याज को फ्राई करेंगे। प्याज को हमने बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस हमने हल्का सा फ्राई करना है। लगभग हमने इसको दो से तीन मिनट तक प्याज को फ्राई कर लेना है। बहुत ज़्यादा इसको कलर नहीं देंगे और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी भी नहीं करना है, बस हमने थोड़ा सा प्याज को फ्राई करना है। देखिए ऐसे हल्का हल्का सा कलर आ जाए इतनी देर तक हमने फ्राई कर लेना है। तो देखिए प्याज का कुछ इस तरीके का कलर आ चुका है और प्याज थोड़ा सॉफ्ट भी हो गई है। तो अब इसमें हमने अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल कर देना है और इसे भी हम भूनेंगे थोड़ा सा। बस कुछ सेकंड तक हमने भूनना है, बहुत ज़्यादा देर तक हमने अदरक लहसुन के पेस्ट को नहीं भूनना है। और इसमें अब हम शामिल कर देते हैं सब्ज़ मिर्चों को। तीन सब्ज़ मिर्च हमने देखिए कट करके ली हुई है। इसको थोड़ा सा शामिल करके कुछ सेकंड तक हमने सब्ज़ मिर्चों को भी भूनना है ताकि उसकी खुशबू तेल में अच्छे से आ जाए। उसके बाद हम टमाटर शामिल कर देंगे।
देखिए बहुत ज़्यादा सब चीज़ की हम भुनाई नहीं कर रहे हैं, बड़ी ही जल्दी से हमारी डिश तैयार हो जाएगी। आपने बस वीडियो को ध्यान से देखना है। टमाटरों को शामिल करके हमने थोड़ा सा चलाया, उसके बाद हमने पाउडर मसाले शामिल कर दिए हैं और हमने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके चला देना है। और थोड़ी देर तक देखिए हमने एक से दो मिनट तक इसकी भुनाई की है। थोड़ा सा बस जो हमने छोटी सी प्याली में हमने अदरक लहसुन रखा था उसमें हमने पानी शामिल किया है, बहुत ज़्यादा पानी नहीं शामिल किया है। टमाटर ने अपना पानी खुद ही रिलीज़ किया है, बस हमने थोड़ा सा चला दिया है। बस थोड़े से दो मिनट भुनाई करने के बाद हमने दाल शामिल कर दी है। दाल को अच्छे से मिक्स कर रहे हैं और उसके बाद हमने फ़ौरन से ही बंद गोभी भी शामिल कर देनी है और सभी चीज़ों को हमने अच्छे से चला देना है। और अब हमने दो मिनट तक इसकी भुनाई करनी है। थोड़ा सा चला के हम छोड़ देंगे, उसके बाद हम थोड़ा सा भून लेंगे एक मिनट तक। बहुत ज़्यादा देखिए हमने किसी भी चीज़ की कोई बहुत ज़्यादा भुनाई भी नहीं की है और कोई बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं की है। बस फटाफट से हम सभी चीज़ें करते चले गए हैं और बहुत ही ईजी तरीके से ये दाल तैयार होती है। लेकिन जब आप खाएंगे तो इसका टेस्ट आपको इतना कमाल का लगेगा कि आप इसे बार-बार बनाना चाहेंगे। इंशाअल्लाह ताला आप लोगों को बहुत पसंद आएगी ये रेसिपी। हमारे चैनल पे तो आपको बहुत सारी ऐसी ही क्विक और इजी रेसिपी मिलेगी, बहुत ही मज़े की और बहुत ही लजीज रेसिपी हम आपके लिए लेके आते हैं। तो आप हमारे चैनल का विज़िट करें, आपको इंशाल्लाह मायूसी नहीं होगी। नमक एक बार यहाँ पे चेक कर लें और नमक अगर कम हो तो यहाँ पे ऐड कर दें। और देखिए बहुत ही अच्छे से हमने अब इसकी भुनाई कर दी है। देखिए बहुत ही जल्दी से इसकी भुनाई हो चुकी है। अब हमने इसमें पानी ऐड कर देना है। पानी हम बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, दाल की तरह हमने बिल्कुल नहीं बनाना है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा हम इतना थिक भी नहीं रखेंगे कि एकदम बिल्कुल सूखी सूखी सी रहे। थोड़ी हल्की सी ग्रेवी हम इसमें रखने वाले हैं। तो हमने इसमें इस कप से दो कप पानी शामिल कर दिया है और इसको अब हम ढक्कन लगा के पकाएंगे लगभग पंद्रह मिनट तक। तीन से चार सीटी आने तक पंद्रह मिनट तक हम इसे पका लेंगे। देखिए सीटी आ चुकी है, अब हम बंद कर देते हैं और पाँच मिनट के बाद बकिया बचा हुआ प्रेशर हमने निकाल दिया है और इसे हम अब खोल के चेक कर लेते हैं। माशाल्लाह काफ़ी ज़बरदस्त खुशबू आ रही है, बहुत ही लजीज और बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनती है। तो देखिए यहाँ पे बहुत ही अच्छे से पक चुकी है हमारी रेसिपी। चेक करते हैं, देखिए दाल बिल्कुल अच्छे से गली हुई है, लेकिन चने की दाल बहुत ही जल्दी से मैश नहीं होती है, खड़ी खड़ी सी रहती है और हमको इस रेसिपी में ऐसी ही चाहिए। यहाँ पे हमने गरम मसाले का पाउडर शामिल कर दिया है और अच्छे से चला दिया है और आंच को हमने देखिए ऑन कर दिया है। अभी ये गरम मसाले का पाउडर के साथ एक मिनट तक हम पकाएंगे और सब्ज़ धनिया भी हमने इसमें शामिल कर दी है और अच्छे से हम दोनों चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। बस एक मिनट तक पकाने के बाद हम आंच को बंद कर देंगे और बहुत ही जल्दी से झटपट से हमारी रेसिपी बन के तैयार हो चुकी है। बहुत ही लजीज, बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। इंशाअल्लाह ताला आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। तो फटाफट से आप भी वीडियो को लाइक कर दें। देखिए अब हम इसे सर्व कर देते हैं।
कमेंट करके अपनी राय का इजहार आपने ज़रूर करना है। आपके कमेंट करने का हमें बहुत इंतज़ार रहता है। आपके कमेंट करने से हमें बहुत हौसला मिलता है। वीडियो को शेयर कर दें अपनी फैमिली और फ्रेंड पे। चैनल पर अगर नए हैं तो आपसे मेरे दिल से दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार देना हरगिज़ ना भूलें। साथ में लगा हुआ बेल का आइकन भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाय खैर दे, आप लोगों के रिज़्क़ में बरकत अता फरमाए, आप लोगों की ज़िंदगियों में सुकून और मोहब्बत अता फरमाए। शबीना को भी दुआओं में याद रखें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।